हेलो एवरीवन, आज हमारी क्लास का फर्स्ट डे है, तो आज हम cone बनाना सीखेंगे। और cone बनाने के लिए मैंने आपको पहले ही मटेरियल बताया था, जिसके लिए हमें एक सेलोफिन सीट चाहिए, जिसका साइज़ मैंने सिक्स बाई फाइव लिया है। एक साइड से फाइव इंच है और एक साइड से सिक्स इंच है। ऑल पिन चाहिएगा और सेलो टेप चाहिएगी। अगर आपके पास में ये वाला ऑल पिन है तो ये यूज कीजिए, और ये छोटे वाला है तो आप ये भी यूज कर सकते हो। छोटे वाला किसी भी स्टैंड की शॉप पे आपको इजीली मिल जाएगा। तो cone बनाने के लिए सबसे पहले तो आप ये देख लो कि आपकी किनारी जो है वो बिल्कुल साफ है, कटिंग में बिल्कुल साफ कटिंग है, ऊपर नीचे नहीं हुई है। तो जो लंबाई वाला पार्ट होगा उसके एक साइड के कोने से हम एक या डेढ़ इंच ऊपर लेंगे। यहाँ पर कॉर्नर पर ऑल पिन रखेंगे और उसको थंब से पकड़ के रखेंगे। अब इधर वाला कोना पकड़ना है और इसको अंदर की साइड में फोल्ड करना है। जब इसको फोल्ड करोगे तो आपका ऑल पिन इसके अंदर आ जाना चाहिए, ये रोल के अंदर आना चाहिए। अब यहाँ से टिप को आप थंब और फिंगर की हेल्प से पकड़ के रखोगे, इसको अब यहाँ से सरकने नहीं देना है। दूसरी साइड जो पीछे की साइड है, बैक साइड से थंब से रोल करते जाना है, अंदर की साइड में रोल करते जाओ और यहाँ पर सरकने नहीं देना इसको, पकड़ के रखो। आप भी मेरे साथ में ट्राई करो। ऑल पिन हमारा थोड़ा सा बस इतना छोड़ना है कि अब जब हम रोल कर रहे हैं इसको तो ये घूम सके, इतना भी कस के मत पकड़ो कि ये घूम भी ना पाए। जब यहाँ पे थंब से आप कर लो इसको अंदर की साइड में रोल, तो आप फिंगर की हेल्प से इसको रोल करो। और जब बिल्कुल थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे बचे, ये देखो बिल्कुल थोड़ा सा फ्लैग की तरह बन जाएगा ये, तब इसको इधर की साइड में पलट लो। और देखो आपका ये टिप लूज़ तो नहीं हुआ, ये लूज हो गया तो यहाँ पे अंदर की साइड में फिंगर डाल के ये अंदर वाला पार्ट बाहर की साइड खींचना है। जैसे ही आप इसको बाहर की साइड खींचोगे तो ये टिप बिल्कुल टाइट हो जाएगी। अब देखो ये बिल्कुल टाइट हो चुकी, ये निकलनी नहीं चाहिए। अगर लूज होगी तो फिर आपकी cone जो होगी वो मोटी लाइन बनाएगी। तो इसको अंदर की साइड से खींच लेंगे बाहर की साइड में। ये बिल्कुल टाइट होनी चाहिए, चेक कर लो। उसके बाद में जो आपने कोना छोड़ा है इस पर आपको सेलो टेप लगा देनी है। यहाँ पे सेलो टेप लगाएंगे, अंदर की साइड पीछे से फिंगर रखेंगे और इसको थंब की हेल्प से ऐसे प्रेस करते जाएंगे। पीछे से घुमाते जाओ और आगे टिप को टेप से सिक्योर करते जाओ। जब आप इसको टिप को यहाँ से टेप लगा रहे हो तब देख लो कि आपकी ये लूज़ तो नहीं है। अगर फिर भी लूज हो जाए तब फिर लास्ट में भी आप इसको अंदर से बाहर की साइड में खींचो। जैसे आप बाहर की साइड खींचोगे तो टिप बिल्कुल टाइट हो जाएगी। यहाँ पर टेप लगाने के बाद भी आप इसको फिर से टाइट रख सकते हो अगर लूज हो जाती है। इसको यहाँ से बाहर की साइड में खींचोगे तो ये बिल्कुल टाइट हो जाएगी। फिर टेप लेंगे और जो ये इसके बाहर वाला पार्ट है, यहाँ पर ये खुला हुआ पार्ट है, इसको सिक्योर कर लेंगे। अब थोड़ा सा पार्ट ये यहाँ पर बचता है, इस पर भी टेप लगा लेंगे। आप अगर mehndi लगाना सीख रहे हो तो अपना cone बनाना ज़रूर सीखो। अगर आप एज ए हॉबी सीख रहे हो तब भी अपना cone बनाओ तो आपका वर्क फिनिशिंग से होगा। मार्केट वाला cone जो होता है वो हार्ड होता है, उससे फिनिशिंग नहीं आ पाती उतनी। यहाँ पे गोलाई में थोड़ा सा खुला होता है तो यहाँ पर भी टेप लगा लेंगे। थोड़ा पार्ट ये यहाँ पर खुला होता है। हेलो हिना खान, तो यहाँ पर भी इसको टेप से सिक्योर कर लेंगे।
आप भी मेरे साथ में बना के देखो, क्योंकि देखने में और साथ में बनाने में बहुत फ़र्क होता है। आप अगर साथ में प्रैक्टिस करोगे तो इजीली बना पाओगे और आपको ये भी पता रहेगा कि कहाँ से किस तरह से रोल करना है। तो हमें लंबाई वाला पार्ट जो है सिक्स इंच लेना है और जो चौड़ाई वाला भाग है वो फाइव इंच लेना है। एक ओल पिन लेना है, पतले वाली ओल पिन यूज़ करनी है। जो लंबाई वाला पार्ट है उसमें एक से डेढ़ इंच ऊपर की साइड छोड़ेंगे और ओल पिन को यहाँ पर थंब से कस के पकड़ लेंगे। फिर ये पीछे वाला पार्ट लेना है और अंदर की साइड में इसको रोल कर देना है। कोने को पकड़ना है और अंदर की साइड इसको रोल कर देंगे। जब इसको रोल करोगे तो आपका ओल पिन इसके बीच में आना चाहिए, इधर उधर नहीं रहना उसको। जो आप रोल करोगे इसके बीच में होना चाहिए। थंब से अंदर की साइड में फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पर कस के पकड़ के रखो। इतना पकड़ना है कि वो आप घुमाओ तो घूम सके, बट अपनी जगह से सरके नहीं। जब यहाँ पे थोड़ा सा पार्ट बच जाए, ये फ्लैग की तरह बन जाएगा। जब ये थोड़ा सा पार्ट बच जाए तो cone को पलट लो। और टिप अगर आपकी लूज़ है तो पीछे की साइड से फिंगर लगाओ और अंदर वाला पार्ट बाहर की साइड में खींच लो। जैसे ही आप इसको खींचोगे ये आपकी टिप जो है वो बिल्कुल टाइट हो जाएगी। अगर लूज़ है तो अंदर वाला कोना पकड़ के बाहर की साइड में खींचो, इसको पकड़ के रखना, टिप को यहाँ से थंब और फिंगर से पकड़ के रखना। पीछे की साइड से आप फिंगर डालोगे तो आपको अंदर वाला पार्ट जो है, कोना जो अंदर फोल्ड किया है वो आपको मिल जाएगा। उसको फिंगर की हेल्प से बाहर की साइड में खींचो। जैसे ही आप बाहर की साइड खींचोगे तो आपकी टिप जो है वो बिल्कुल टाइट हो जाएगी। ये बिल्कुल टाइट हो चुकी है। अब जो कोना हमने छोड़ा हुआ है इस पर टेप लगाएंगे। ये बिल्कुल छोटा सा कोना हमने छोड़ा हुआ है, इस पर टेप लगा के आप चेक कर लो, टिप लूज नहीं होनी चाहिए। और इसको धीरे धीरे प्रेस करते जाएंगे थंब से, पीछे से घुमाते जाएंगे और आगे की साइड से थंब से इसको प्रेस करते जाएंगे।
टेप को अच्छे से चिपका लेंगे और ये बिल्कुल टाइट रहनी चाहिए। जो हमने ऑल पिन लगाई है वो बिल्कुल टाइट है। अब यहाँ पर ये पार्ट जो बचता है खुला हुआ, इसको भी टेप से सिक्योर कर लेंगे। टेप लेंगे और ये पूरा पार्ट सिक्योर कर लेंगे। नीचे की साइड में थोड़ा बचता है, इसको भी पूरा सेव कर लेंगे। ये सेलोफिन सीट है जो मैं यूज कर रही हूँ, इसमें बुके पैक करते हैं, ये वो वाली सेलोफिन है। आप कोई सी भी सेलोफिन सीट ले सकते हो, जो बच्चों की बुक्स वगैरह कवर करते हैं वो यूज कर सकते हो। वैसे तो ये भी किसी भी स्टैंडरी की शॉप पे आपको इजीली मिल जाएगी। इसकी जो थिकनेस होती है वो ना तो ज़्यादा मोटी होती है और ना ज़्यादा पतली होती है, ये मीडियम होती है। एंजल रोज़ साइज के लिए मैंने एक साइड सिक्स इंच लिया है और एक साइड फाइव इंच लिया है। इससे बड़ा मत करना, इससे छोटा रख सकते हो, क्योंकि जितना छोटा कोन रहेगा उतना अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे थोड़ा पार्ट बचता है, इसको भी टेप से सिक्योर कर लेंगे। आप कोन का साइज जितना छोटा रखोगे उतना अच्छा रहेगा। एक साइड फाइव इंच लेना है और एक साइड सिक्स इंच लेना है। अब देखो इसका जो ये वाला ऊपर वाला पोर्शन है उसमें सिर्फ मेरी फिंगर जाती है, थंब भी मुश्किल से जाएगा, फिंगर जाती है। तो हमें साइज छोटा रखना है, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है। ये सेलोफिन सीट है जिसमें बुके वगैरह पैक करते हैं और किसी भी स्टेशनरी की शॉप पे आपको इजीली मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो जो बच्चों की बुक्स वगैरह कवर करते हैं वो सेलोफिन आप यूज कर सकते हो, वो भी अच्छी रहती है। तो मैं एक बार और आपको बता देती हूँ। ये वाली सेलोफिन जो होती है ये इसकी थिकनेस ना ज़्यादा पतली होती है ना ज़्यादा ही मोटी होती है, ये मीडियम होती है, जो कोन के लिए बहुत अच्छी होती है। इसके कोन ना, ना तो ज़्यादा हार्ड होते हैं और ना ज़्यादा पतले होते हैं। पतले अगर जो आप सेलोफिन लोगे तो वो आपके हाथ पे लटकता रहेगा कोन और प्रॉपर काम नहीं कर पाओगे। तो इसलिए मीडियम जो मीडियम होती है सेलोफिन वो वाली यूज़ करो।
फातिमा जी नहीं, मैं किट किट नहीं देती हूँ, मैं सिर्फ सिखाती हूँ। ये जो लंबाई वाला पार्ट है ये सिक्स इंच है और ये जो चौड़ाई वाला पार्ट है ये फाइव इंच है। तो आप कटिंग कर लेंगे इसको, या तो आप सेलोफिन सीट ले लो या आपको पैकिंग वाली सेलोफिन मिल जाए वो बेहतर है। जो गिफ्ट वगैरह पैक करते हैं वो यूज मत करना क्योंकि वो बहुत ही पतली होती है, उसका कोन हाथ पे लटकता है। हेलो अर्चना जी, हेलो कुमकुम, हेलो राधिका। अभी मैं आपको दो कोन बना के दिखा चुकी हूँ। ये दो कोन हम रेडी कर चुके हैं। आज से हमारी free mehndi class स्टार्ट है। जिसको भी फ्री में मेहंदी सीखना है वो डेली नाइट में टेन पी एम ऑनलाइन आ जाए और हमारी क्लास ज्वाइन करे। क्लास ट्वेंटी डेज की रहेगी। अगर आगे आप लोग सीखना चाहोगे तो आगे भी बढ़ाएंगे। तो ये मैं लास्ट कोन बना के बताती हूँ आपको। सेलोफिन सीट लेनी है और जो इसकी थिकनेस होगी वो मीडियम वाली लेनी है, ना ज़्यादा पतली लेंगे ना बहुत मोटी लेंगे। ये बुके वगैरह जो पैक करते हैं ये वो वाली सेलोफिन है। तो इसकी थिकनेस प्रॉपर होती है, ना मोटी होती है ना पतली होती है। तो मैंने ये वाला साइज़ जो लिया है ये सिक्स इंच है लंबाई में और चौड़ाई में ये फाइव इंच है। और ये मैं पतले वाली ऑल पिन यूज कर रही हूँ। अगर ये वाली मिलती है आप ये यूज करो और ये वाली मिलती है तो आप ये वाली यूज करो। नाइन पी एम एक्चुअली तब तक मैं फ्री नहीं होती हूँ, सो मैं तब नहीं कर पाती। तो मैं ये छोटे वाले पिन से बनाती हूँ। ये लंबाई वाला पार्ट है, स्टार्टिंग सा स्टार्टिंग वाला जो वन से एक इंच से डेढ़ इंच तक का जो पार्ट है उसको छोड़ेंगे और यहाँ पे कॉर्नर पे इस ऑल पिन को पकड़ लेंगे। अब इधर का पीछे वाला कोना पकड़ना है और अंदर की साइड में फोल्ड करना है। फोल्ड करोगे तो ये ऑल पिन जो है वो फोल्ड के अंदर आनी चाहिए और इसको थंब की हेल्प से अंदर की साइड में रोल करते जाओ। आगे से टिप को पकड़ के रखो, टिप वहाँ से सरकनी नहीं चाहिए। अभी मैंने यहाँ पे पकड़ा है इसको, ये देखो मेरा ये कॉर्नर है और मैंने यहाँ पे पकड़ा था तो यहाँ से मैंने इसको सरकने नहीं दिया। पकड़ के रखो, बस इतना इसको छूट दो कि आपका जो रोल कोन है वो रोल होता रहे।
Thank you Fatima ji. अब पीछे की साइड से थंब से रोल करते जाओ और आगे से कस के पकड़ के रखो इसको। टिप आपकी लूज नहीं रहनी चाहिए। थंब से कर पाओगे थंब से, नहीं तो फिर फिंगर से इसको रोल करते रहो। और जब बिल्कुल छोटा कोना आपका रह जाए, यहाँ पे बिल्कुल छोटा फ्लैग की तरह बन गया, अंदर इसको डालोगे, फिंगर को डाल के अंदर से बाहर की साइड में खींचोगे तो आपकी टिप बिल्कुल टाइट हो जाएगी। ये लूज नहीं रहनी चाहिए, लूज रहेगी तो टिप मोटी होगी, फिर लाइनें मोटी बनेगी। अब जो कोना हमने छोड़ा हुआ है ये फ्लैग की तरह हो जाता है। आप मेहंदी पेस्ट को अच्छे से फेंटिए प्रिया जी, आप मेहंदी पेस्ट को अच्छे से फेंटिए। जितना आप उसको फेंटोगे उतना वो स्मूथ होगा। पहले उसको टाइम दीजिए, दो तीन घंटे पहले उसको भिगो के रखिए। हेलो, अब आगे इसको थंब से प्रेस करते जाओ टेप को और पीछे से फिंगर से रोल करते जाओ, तो आपकी टिप बिल्कुल टाइट रहेगी, ये यहाँ से लूज नहीं होगी, टिप हमारी सिक्योर होगी। अगर ये अभी भी लूज़ है, मेरी तो ये टाइट हो चुकी है, बट टेप लगाने के बाद भी अगर लूज़ है तब भी आप बैक साइड में फिंगर लगाओगे अंदर और जो कोना अंदर वाला है उसको बाहर की साइड में खींच लोगे। जब बाहर की साइड खींच लोगे तो ये आपकी टिप बिल्कुल टाइट हो जाएगी और जो ये बाहर वाला पार्ट है इसको टेप से सिक्योर कर लेंगे। प्रिया जी, आज की क्लास में हम cone बनाना सीख रहे हैं। आज हम cone बनाएंगे, कल से हम वर्क स्टार्ट करेंगे। तो आप भी अगर मेहंदी बनाना चाहते हो, डिज़ाइन साथ में करना चाहते हो तो अपना cone बनाओ। इसीलिए मैं आज cone बनाना सिखा रही हूँ क्योंकि अपने cone से फिनिशिंग ज़्यादा आती है। मार्केट वाले जो cone होते हैं वो हार्ड होते हैं। अभी यहाँ पे जो पार्ट बचता है उसको भी सिक्योर कर लेंगे। मार्केट वाला cone हार्ड होता है तो आप अगर मार्केट वाला cone यूज भी कर रहे हो तो भी उसको अपने cone में ट्रांसफ़र करके तब यूज़ करो। और मार्केट से भी फ्रेश cone लो, वो भी रखे हुए मत लो, क्योंकि रखे हुए cone होते हैं तो वो ब्रेक होते हैं बार बार। लाइनें आप बनाओगे वो बीच बीच में ब्रेक होगी। फ्रेश cone की लाइनें ब्रेक नहीं होती। अगर आप अपना मेहंदी पेस्ट बना रहे हो तो ज़्यादा अच्छा है, बट मार्केट का भी ले रहे हो तो फ्रेश cone यूज करो। अब यहाँ पे ये ऊपर की साइड में पार्ट बचता है, इसको भी टेप से सिक्योर कर लेंगे।
तो यहाँ पे मैं दोनों तरह के cone ले रही हूँ, मार्केट वाला भी और खुद का भी। टिप बिल्कुल टाइट है मेरी, और cone का जो साइज़ है उसमें या तो फिंगर जाएगी या थंब का बस आगे का पोर्शन जाएगा, पूरा थंब भी नहीं जाएगा। तो इतना साइज़ होना चाहिए cone का। दुआ जी श्योर कल से ज्वाइन कीजिए आप, और cone की प्रैक्टिस ज़रूर करना, अपना cone बना के तब प्रैक्टिस करना। अभी यहाँ पे मैंने बड़े cone में अपना पेस्ट डाला हुआ है, तो वो मैं इसमें शिफ्ट करूँगी। नहीं, मेरा फाइव फिल्टर henna नहीं है, मेरा नॉर्मल mehndi पाउडर है, क्योंकि मुझे प्रैक्टिस करना है और प्रैक्टिस के लिए मैंने सिंपल mehndi पाउडर लिया है। आगे से मैंने टिप निकाल दी, आगे मैं टेप लगा रही हूँ। मैंने बारीक कपड़े से छाना हुआ है। mehndi पाउडर लो तो उसे ऐसे ही यूज़ नहीं करना। अगर आपका फ़िल्टर्ड है तो अच्छी बात है, अगर फ़िल्टर नहीं है तो आप उसको पहले किसी बारीक कपड़े से छान लो। अब ऊपर की साइड अगर पेस्ट आ गया है तो उसको पहले क्लीन कर लो, ऊपर का जो पार्ट है उसको पूरा क्लीन कर लो। और mehndi पेस्ट बस नीचे रहना चाहिए, इससे ऊपर नहीं आना चाहिए। मेरा यहाँ तक है, अगर बाई चांस ऊपर आ जाता है तो ऊपर तक उसको टेप से फिर सिक्योर करो। हेलो चेतना जी, mehndi पेस्ट अगर ऊपर की साइड लग जाए तो उसको क्लीन कर लो, क्योंकि नहीं तो आपका टेप नहीं चिपकेगा। फिर एक टेप को हम बाहर की साइड गोलाई में लगाएंगे, ऐसे चारों तरफ लगा लेंगे। हेलो कार्तिक जी। और फिर यहाँ से ऊपर की साइड में इसको चिपका देंगे। Fatima ji very good. Stocking तो ज़रूर यूज करनी चाहिए। पहले आप अपने mehndi पाउडर को छान के रखो, क्योंकि बिना छाने उसमें डस्ट बहुत निकलती है। छानने के बाद भी उसको जब पेस्ट बन जाए स्टोकिंग से ज़रूर छानो, क्योंकि कुछ लम्स रह जाते हैं जो मेल्ट नहीं होते, वो फिर cone को अटकाते हैं। अब ऊपर की साइड से मैंने फोल्ड किया और एक टेप और लगा के इसको यहाँ पे सिक्योर कर लिया।
प्रिया जी नहीं, ये बेसिक से स्टार्ट होगा, आपको बेसिक सारा कराया जाएगा। दोनों साइड से कोने पकड़ने हैं, अंदर की साइड फोल्ड करके ऊपर से आगे फोल्ड कर देना है। एक टेप लेके पीछे से यहाँ से स्टार्ट करो और आगे तक इसको पूरा सिक्योर कर दो। अब एक टेप और लेंगे और ऐसे गोलाई में इसको सिक्योर कर लेंगे यहाँ पे इसकी साइड में। अब मैं इसकी टिप निकाल के आपको चला के भी दिखाती हूँ। अब जो जब हम cone बनाते हैं तो इसमें प्रेशर रहता है cone में, तो जो एक्स्ट्रा मेहंदी पेस्ट है अपना निकाल लो। ये मेरा अपना बनाया हुआ पेस्ट है, तो देखो कितना स्मूथली निकल रहा है, बिल्कुल लाइन बन के निकल रही है cone से, जो टूट नहीं रहा, बस लाइन बनते जा रही है और ऐसे सर्कल सर्कल बन के नीचे इकट्ठा हो रहा है। तो एक्स्ट्रा मेहंदी पेस्ट जो है आपके cone में, उसको निकालोगे और उसके बाद में वर्क करोगे। किसी भी ख़राब कपड़े पे या टिश्यू पेपर पे एक्स्ट्रा निकाल लो और अब देखो ये बिल्कुल स्मूथ चलेगा। आपका अपना मेहंदी पेस्ट है तो उसकी लाइन ब्रेक नहीं होती। मार्केट का cone ले रहे हो तो वो भी आप फ्रेश लो, रखा हुआ cone लोगे तो वो आपकी लाइनें ब्रेक होंगी। अभी ये हमने मेहंदी cone बनाया था, टिप को आगे से टेपिंग से सिक्योर कर लेंगे और ये मार्केट वाला cone है। अब अगर आप मार्केट का cone यूज कर रहे हो तो उसको भी अपने cone में ट्रांसफ़र करके डेली एक घंटे की क्लास होगी, एक घंटे में हम जितना वर्क होगा उतना करेंगे। मार्केट का cone भी आप अपने cone में ट्रांसफ़र करके जब काम करो। ये रखा हुआ cone है तो ये थोड़ा हार्ड निकल रहा है।
ऊपर की साइड से सिक्योर करेंगे। हेलो बिंदु जी, क्लास आज से स्टार्ट है। फर्स्ट क्लास ही cone मेकिंग है, आज से क्लास स्टार्ट हो चुकी है। एक टेप आगे की साइड से लगा के सिक्योर करेंगे, फिर ऊपर की साइड से उसको फोल्ड करेंगे। जितना स्पेस आपका है वहाँ तक फोल्ड करते जाओ। फिर एक टेप सामने की साइड से लगाओ। अब दोनों साइड के कोने अंदर की साइड फोल्ड करो, इधर से भी और इधर से भी, और इसको फिर अंदर की साइड फोल्ड करके यहाँ पे टेप से सिक्योर कर लो। चेतना जी नाइट में रहेगा, नाइट में दस बजे, डेली नाइट में दस बजे। मॉर्निंग टाइम में मेरी ऑनलाइन क्लासेस रहती है गूगल मीट पे, दस से बारह होती है गूगल मीट पे। वो पेड क्लासें हैं और ये नाइट में रहेगी, ये एक घंटे की क्लास होगी, ये फ्री क्लास होगी। एक को आगे की साइड से रोल कर लेंगे और पूरा सिक्योर कर देंगे। तो cone आप जितना छोटा रखोगे उतना अच्छा रहेगा, वर्क करने में भी इजी रहता है और फिनिशिंग से काम होता है। ये इतना हार्ड है कि आपके हाथ पे नहीं गिरेगा, आप इजीली काम कर पाओगे। जो इससे पतली सेलोफिन होती है वो आपके हाथ पे cone लटकता है, आप प्रॉपर काम नहीं कर पाते। ये ट्वेंटी डेज़ तक होंगी, आगे आप चाहोगे तो मैं आगे कंटिन्यू रखूँगी, नहीं तो ट्वेंटी डेज़ की क्लास है।
मार्केट वाला कोन और अपना बनाया कोन दोनों में बहुत फ़र्क होता है। पीयू जी जो पेड क्लासें हैं वो दो कोर्स हैं, एक ट्वेंटी एट डेज़ का है पंद्रह सौ रुपये में और एक फोर्टी फाइव डेज़ का है पच्चीस सौ रुपये में। जो बेसिक टू ब्राइडल कोर्स है उसमें बेसिक से लेके ब्राइडल तक सिखाया जाता है। सिलेबस वगैरह सब कुछ मैंने ऐड किया हुआ है। इंस्टाग्राम की जो मेरी फर्स्ट पोस्ट है वहाँ पे आपको सिलेबस भी मिल जाएगा। और जो फोर्टी फाइव डेज का है उसमें बेसिक से एडवांस ब्राइडल तक आता है। जो फर्स्ट कोर्स है उसमें सेवन डेज़ तक हम डिज़ाइंस की प्रैक्टिस करते हैं और जो सेकंड कोर्स है उसमें टेन डेज़ तक डिज़ाइंस की प्रैक्टिस होती है। उससे पहले सब कुछ जो मेन होता है वो सिखाया जाता है। उसमें दो घंटे की क्लास होती है, कभी-कभी दो घंटे से ज़्यादा की हो जाती है। तो कल मिलते हैं फिर इसी टाइम दस बजे। आप जिसको भी मेहंदी सीखनी है, जिसको भी आ, सीखने का है तो वो अपने पेपर और कोन के साथ में कल रेडी रहना। हिना खान जी बिल्कुल नहीं आती तो कोई बात नहीं, आप सीखोगे तो आ जाएगी। हमें भी नहीं आती थी पहले, हमने भी सीखा है तभी आई है। ट्राई करोगे तो ज़रूर आएगी। प्रैक्टिस में ना आप अगर आधा घंटे का भी टाइम निकालते हो अपने पूरे डेली के शेड्यूल में तब भी आप सीख जाओगे। हेलो गौरी जी, आज हमने कोन बनाना सीखा है, कल से हम वर्क करेंगे। तो कल से अपने पेपर और कोन के साथ में रेडी रहना। कल से हमारा मेहंदी वर्क स्टार्ट होगा। आज हमने कोन बनाया। हेलो राधे बरसाने वाले जी, हेलो बेबी जी। पीयू जी हाँ, जो ऑनलाइन गूगल मीट पे पेड क्लासें हैं उसमें रिकॉर्डिंग दी जाती है और पीडीएफ फाइल दिया जाता है और सर्टिफिकेट दिया जाता है, तीनों चीज़ प्रोवाइड की जाती है। वहाँ पे आपको तीनों चीज़ दी जाती है और वहाँ पे जो रिकॉर्डिंग रहती है वो भी लाइफ टाइम एक्सेस है।
हाँ जी, लोटस वाले डिज़ाइन भी आएंगे, सब कुछ आएगा। पहले आपको लोटस बनाना सिखाएंगे, फिर लोटस का डिज़ाइन भी बनाना सिखाएंगे। ये जो कोर्स स्टार्ट किया है ये उनके लिए है जिनको नहीं आता, बिल्कुल भी नहीं आता और वो फीस अफोर्ड नहीं कर सकते। वो मेरी क्लास में सब कुछ सीख सकते हैं अगर उनकी सीखने की इच्छा है तो, क्योंकि जब तक आप नहीं सीखना चाहोगे तब तक कोई काम नहीं होता। अगर आपका सीखने का मन है, करने का मन है, तो आप कहीं से थोड़ा सा भी वर्क आपको मिलता है देखने के लिए तो आप उसको देख के प्रैक्टिस ज़रूर करोगे। प्रिया जी, आप अगर ये फ्री क्लास के बारे में पूछ रहे हो तो ये ट्वेंटी डेज की क्लास होंगी, आगे तभी होंगी जब आप लोगों को आगे सीखना होगा। और जो पेड क्लास होती हैं वो ट्वेंटी एट डेज़ की हैं और फोर्टी फाइव डेज़ की हैं, दो कोर्स है उसमें। नॉर्मली देखो, नॉर्मली तो कोर्स आपका दो महीने का होता है, दो महीने में आप सब कुछ सीख सकते हो। बट वैसे सीखने का है तो मेहंदी में आप लाइफ टाइम सीखते ही हो। जहाँ पे भी आपको कुछ नया दिखेगा तो आप करोगे। बट हाँ, ये है जिनको कुछ भी नहीं आता उसके लिए दो महीने बहुत होते हैं। दो महीने डेली आप दो घंटा निकालो प्रैक्टिस के लिए तो आप सीख जाओगे, परफेक्ट हो जाओगे, फिनिशिंग से वर्क करने लगोगे। हेलो माहिरा जी, नमस्ते। Thank you so much Mahira. Mehndi cone पकड़ने में, अरे पकड़ने में ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आप जैसे पेन यूज़ करते हो इसको भी ऐसे ही यूज़ करो, इतना मुश्किल काम नहीं है। अगर आप पीछे की साइड से ऐसे पकड़ोगे ना, क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने भी यही किया है, जब तक नहीं सीखा था तो मैं भी यहाँ से पीछे से पकड़ती थी। पीछे से पकड़ोगे तो आपकी जो टिप है वो आपके हाथ से बहुत दूर बैठती है। अब यहाँ से डालेंगे तो लाइन तो सीधी बनेगी नहीं। अब यहाँ से अगर डाला मैंने तो बड़ी मुश्किल से आड़ी टेढ़ी निकलेगी, डिज़ाइन तो बन ही नहीं पाएगा। सर्कल भी बनाना चाहूँगी तो वो भी प्रॉपर नहीं आएगा इतनी दूर से। तो आपको क्या करना है कि यहाँ से एक या डेढ़ इंच ऊपर से पकड़ो, या तो पेन की तरह पकड़ो या फिर यहाँ पे दो फिंगर के बीच में रखो, जो मिडिल फिंगर है, और थंब से प्रेशर दो, या तो ऐसे पकड़ो ऊपर थंब से प्रेशर देंगे और यहाँ पे दोनों जो फिंगर हैं ये इसको पकड़ के रखेंगी, ये सपोर्ट करेंगी फिंगर्स और थंब आपका प्रेशर देगा। तो या तो ऐसे पकड़ो और या फिर पेन की तरह यूज़ करो। यहाँ से पेन की तरह पकड़ लो, एक से डेढ़ इंच ऊपर ही जाएगा। जितना नीचे से पकड़ोगे उतना कंफर्टेबल रहोगे काम करने में। तो एक से डेढ़ इंच ऊपर पकड़ो तो यहाँ से भी वर्क आप सही से कर पाओगे। थंब से प्रेशर रहेगा, फिंगर्स से कस के पकड़ के रखो। धीरे धीरे प्रैक्टिस होती है, एकदम से नहीं होता। खुशी रस्तोगी जी, हाँ जी, टाइमिंग दस से ग्यारह है नाइट में। लीफ बनाते हैं वो डायरेक्ट करते हैं, वो भी आपको लीफ बनाना भी सिखाई जाएगी। Hello Jaya ji, most welcome Priya ji. Mahira ji, मैं यूपी यूपी में सहारनपुर से बिलोंग करती हूँ, मैं सहारनपुर से हूँ। मैं ठीक हूँ जया जी, आप कैसे हो? हैप्पी होली। cone पकड़ने का देखो तरीका कोई अलग डिफरेंट नहीं होता, बट यही है कि आप जितना ऊपर से पकड़ोगे उतना आपको प्रॉब्लम होगी। तो जितना आप पास से पकड़ोगे उतना आपको अच्छा रहेगा वर्क करने में। तो पास से पकड़ के रखो, टिप से बस एक या डेढ़ इंच ऊपर रखो, या तो पेन की तरह यूज़ करो। पेन की तरह यूज़ करोगे तब भी कंफर्टेबल रहोगे। प्रेशर आप पेन की तरह से पकड़ोगे तब भी थंब से ही आएगा। बस फिंगर से कस के पकड़ के रखो और थंब से प्रेशर देते रहो, और या फिर दोनों फिंगर के बीच में रखो और थंब से यहाँ पर प्रेशर देना है।
पकड़ना है और बस थंब से प्रेशर दो। पकड़ना वही है, एक से डेढ़ इंच ऊपर। इससे ज़्यादा ऊपर लोगे तो टिप बहुत दूर रहेगी, लाइनें आपकी आड़ी टेढ़ी आएंगी। तो जितना पास से पकड़ोगे उतना कंफर्टेबल रहेगा। तरीका चाहे कोई सा भी यूज़ कर लो, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो वो यूज़ करो, क्योंकि सबका अलग-अलग तरीका होता है। जहाँ से काम करने में आपको कंफर्टेबल हो वहाँ से आप पकड़ो। और कोन की जो ये बैक वाला पार्ट है ये ज़्यादा बड़ा मत रखो, छोटा रखो। फिंगर या थंब से बड़ा साइज मत लो। ये मार्केट वाला कोन देखो पीछे से बहुत चौड़ा है और जो मेरा अपना कोन है वो बहुत पतला है। इसमें से दो कोन बनेंगे ऐसे वाले। ओके माहिरा जी, मोस्ट वेलकम। बिल्कुल नहीं आती कोई बात नहीं, आ जाएगी। अगर आपका सीखने का मन है तो आपको ज़रूर आएगी, क्योंकि सीखने की इच्छा होनी चाहिए। ये ज़रूरी नहीं है कि हाँ मुझे आर्टिस्ट ही बनना है तभी सीखना है, आप वैसे भी सीख सकते हो as a hobby. Okay everyone, अब कल मिलते हैं। जिसको प्रैक्टिस करनी है वो मेरे साथ में पेपर और कोन के साथ में रेडी रहिएगा। कल दस बजे लाइव होगी। टॉपिक क्या रहेगा वो मैं आपको दिन में बता दूंगी, ठीक है। ओके, अभी मैं ऑफ करती हूँ। Thank you so much everyone, thank you and good night.